सो हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको यहाँ पे 2000 से लेकर 2 लाख के बीच का जो है loan की ज़रूरत है तो यहाँ से जो है इंस्टेंट आप ले सकते हैं। ये loan एप्लीकेशन जो है बिल्कुल नया है, जो कि क्रेडिट बी के थ्रू जो है आप सबको loan देता है। इसका रेटिंग आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं इसका डाउनलोडिंग देखेंगे तो अभी जो है पचास की, यानी कि तुरंत जो है ये लॉन्च किया गया है, तो इससे जो है आप सबको काफ़ी आसानी से loan मिल जा रही है। यहाँ पे आपको अबाउट दिस ऐप का सेक्शन मिल जाता है, यहाँ से जो है आप इंटरेस्ट रेट, प्रोसेसिंग फीस पता कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे बताया भी गया है कि अगर आप यहाँ से पचास हज़ार रुपया लेते हैं और चौबीस परसेंट इंटरेस्ट रेट पे बारह मंथ के लिए, तो यहाँ पे आपका ई एम आई जो है चार हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये आ जाती है। टोटल इंटरेस्ट रेट जो है सड़सठ सौ छत्तीस रुपये आ जाती है। वहीं आपके खाते में पैसा भेजा जाता है सैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतीस रुपया और आपको टोटल पैसा रिपेमेंट करना होता है छप्पन हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दो हज़ार से लेकर पाँच लाख तक का loan आप ले सकते हैं। मिनिमम टाइम जो है तीन मंथ दिया गया है, मैक्सिमम टाइम जो है फाइव ईयर दिया गया है। ठीक है, प्रोसेसिंग फीस जो है दो परसेंट से लेकर आठ परसेंट यहाँ पे दिया गया है। तो फाइनली यहाँ पे इस एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करके हम आप सबको दिखा देते हैं कि कैसे जो है loan अप्लाई करना होता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, सिंपली इस पर क्लिक कर कर जो है डायरेक्ट आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। भारत कैश इस एप्लीकेशन का नाम है, जो कि सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन होना है। लॉगिन होने के लिए आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है। उसके बाद नीचे जो है आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर कर आपको ओटीपी फिलअप कर देना है। फाइनली ओटीपी जो है आप फिलअप करके आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे दिखाया जाता है कि आपको अपना यहाँ पे फर्स्ट नेम भरना है, लास्ट नेम भरना है, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी भरना है, एजुकेशन भरना है, सैलरीड सेल्फ एम्प्लॉयड जो भी है आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद नीचे जो है नेट मंथली इनकम, आप मंथली में कितना रुपया कमाते हैं ये आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद एनुअल इनकम आपका कितना है वो भरना है। उसके बाद जो है साल भर में आप कितना रुपया कमाते हैं ये आपको यहाँ पे बताना है। तो फाइनली जो है आप सबको step by step fill up करना है। यहाँ पे आप अपना नाम जो है PAN CARD के बेस पे ही जो है फिलअप करेंगे। तो फाइनली जो है हम आगे बढ़ जाते हैं, नीचे सबमिट का बटन मिलता है, सबमिट पे क्लिक कर कर हम आगे बढ़ जाते हैं। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हैं उसके बाद जो है आप सबको यहाँ पे अपना PAN CARD का नंबर फिलअप करना है, डेट ऑफ बर्थ फिलअप करना है और यहाँ पे पिन कोड फिलअप करना है, जेंडर चूज करना है। तो एग्जाम्पल के तौर पे जो है ये दिया गया है। फाइनली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है फिलअप करने का ऑप्शन आ जाता है। ठीक है, यहाँ पे जो है जैसे जैसे फिलअप किया गया सेम उसी प्रकार जो है आप सबको यहाँ पे फिलअप करना है। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे जो है आप सबको अमाउंट दिखाया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं सेलेक्ट अमाउंट जो है 500 दिया गया है और यहाँ पे 5 लाख तक का जो है अमाउंट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इस लाइन को हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे अमाउंट जो है बढ़ती जाती है और नीचे जो है आप सबको यहाँ पे टर्न ओवर मंथ दिखाती है कि कितना मंथ के लिए जो है आप लेना चाहते हैं। फाइनली इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो है आप सबको one month, three month, six month, one year, two years का ऑप्शन मिल जाता है। तो फाइनली आपको जो है यहाँ पे पहले अपना loan अमाउंट सेलेक्ट करना है, ठीक है, कि आप कितना रुपया जो है loan लेना चाहते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे जो है हम तीस हज़ार रुपया सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, तीस हज़ार रुपया सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद जो है तो मान लीजिए यहाँ पे हम तीस हज़ार रुपया सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद जो मंथ दिया गया है यहाँ पे जो है हम सिक्स मंथ फिलअप कर लेते हैं, ठीक है। तीस हज़ार रुपया जो है हम सिक्स मंथ के लिए लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमने फिलअप कर लिया है। अब नीचे जो है सबमिट का बटन मिलता है, सबमिट पे क्लिक कर कर हम आगे बढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे मेरा प्रोफाइल जो है यहाँ पे चेक किया जाता है। तो यहाँ पे जो है आप सबको कुछ देर वेट करना है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे बताया जाता है loan जो है अप्रूव हो गई है, यानी कि हमको यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का जो है loan लिमिट मिला है, जो कि यहाँ पे इंटरेस्ट रेट पाँच परसेंट पर एनुअम दिया गया है। loan अमाउंट जो है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया गया है और सिक्स मंथ के लिए जो है हमको यहाँ पे loan मिल गया है। तो फाइनली इस loan को लेने के लिए जो है नीचे आपको सबमिट का बटन मिलता है, सबमिट पे क्लिक कर कर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे ध्यान देंगे आपका इंटरेस्ट रेट जो है यहीं पे दिखाता है, आपका loan अमाउंट कितना मिलने वाला है यहीं पे दिखाता है, और यहाँ पे टर्नओवर मंथ कितने मंथ के लिए ले रहे हैं ये आपको यहीं पे दिखाता है। तो फाइनली जो है आप सबको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेनी है, ठीक है। उसके बाद जो है आप सबको नीचे सबमिट का बटन मिलता है, सबमिट पे क्लिक करना है। आप सबमिट पे क्लिक कर कर जैसे ही आगे बढ़ते हैं आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे बताया जाता है for processing your fund you have to verify your face ID. अपना फेस आईडी जो है यहाँ पे दिखाना है, यानी कि जैसे ही आप यहाँ पे कैमरा पे क्लिक करेंगे कैमरा जो है ओपन हो जाएगी। उसके बाद जो है आप सबको अपना एक सेल्फी यहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे सेल्फी जो है आप क्लियर अपलोड करेंगे, आपके रूम में जो है लाइटिंग होना चाहिए, अंधेरा नहीं होना चाहिए। फाइनली सेल्फी लेने के लिए जो है आप सबको लॉन्च कैमरा पे क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल का कैमरा जो है ओपन हो जाएगी और यहाँ पे जो है आप अपना सेल्फी एक अपलोड कर देंगे। सेल्फी अपलोड करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। अब यहाँ पे जो है आप सबको बैंक इंफॉर्मेशन फिलअप करना है। यहाँ पे जो है आप सबको अपना अकाउंट फिलअप करना है, यहाँ पे आईएफएससी कोड फिलअप करना है, यहाँ पे बैंक का नाम फिलअप करना है। यानी कि जिस भी बैंक में जो है आप पैसा मंगाना चाहते हैं उस बैंक का अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, उसका बैंक नेम यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद जो है आप सबको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। तो फाइनली इसको जो है आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से फिलअप करना है और यहाँ पे आपको अपना पर्सनल अकाउंट देना है। तो यहाँ पे आप लाइव देखे हैं, ना ही हमने यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट अपलोड किया है, ना ही यहाँ पे सिबिल चेक कराया गया है और ना ही यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कराया गया। मात्र यहाँ पे जो है PAN card पे जो है loan जो है प्रोवाइड कर दिया गया है। अब इस loan को जो है डायरेक्ट हम अपने अकाउंट में भेजेंगे। अकाउंट में भेजने के लिए जो है हमको एक यूपीआई क्रिएट करना होगा या इसी अकाउंट में जो है हमको डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर करना होगा। तो काफ़ी ईजी प्रोसेस होता है इस एप्लीकेशन से loan लेने के लिए, आप भी जो है एक बार ट्राई कर सकते हैं। चलिए वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करेंगे। उम्मीद करती हैं कि वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। आपका एक लाइक जो है हमको ऐसे वीडियो बनाने में काफ़ी मोटिवेट करता है।